हेलो बच्चों, बेटा आज की वीडियो टोटली न्यूमेरिकल बेस्ड है। आज हम न्यूमेरिकल डिस्कस कर रहे हैं और इस वीडियो में ये जो आपको मैंने लास्ट वीडियो में सॉल्यूशन करने के लिए बोला था, ये उसका सॉल्यूशन है क्वेश्चन का। अगर आप खुद से ट्राई नहीं कर पाते हैं, नहीं होता है, तो आप इसकी हेल्प ले सकते हैं, ठीक है। तो चलो हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ आपको दिया गया है एक वेक्टर है ये two I cap plus three J cap plus eight K cap, और ये दूसरे वेक्टर के परपेंडिकुलर दिया हुआ है बेटा, कंडीशन है minus four I cap plus four J cap plus alpha K cap, और कहता है अगर ये दोनों वेक्टर परपेंडिकुलर है एक दूसरे के तो आपको अल्फा की वैल्यू निकालनी है, यानी कि जो आपका सेकंड वेक्टर है उसका के कैप का कोफिशिएंट है वो अल्फा है, मिसिंग है, हमें उसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है बेटा। तो सबसे पहली कंडीशन आपको ये पता होनी चाहिए बेटा, अब तक क्वेश्चन प्रैक्टिस करके आपको याद हो गया होगा कि कोई भी दो वेक्टर अगर परपेंडिकुलर होते हैं, एक दूसरे के नॉर्मल होते हैं, तो उनका डॉट जीरो आता है, और कोई भी दो वेक्टर अगर एक दूसरे के पैरेलल होते हैं तो उनका क्रॉस जीरो होता है। तो हमें सिचुएशन, सिचुएशन को देख के समझ जाना है कि यहाँ परपेंडिकुलर दिया है और कोई एक कोफिशिएंट मिसिंग है, तो परपेंडिकुलर में हमारी डॉट प्रोडक्ट हेल्प करेगी, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने मान लिया है कि ये हमारा ए वेक्टर है और ये हमारा बी वेक्टर है, और गिवन कंडीशन है दोनों परपेंडिकुलर है एक दूसरे के, तो हमने अप्लाई कर दिया A dot B equal to zero होगा। अब मैंने ए की वैल्यू पुट की, बी की वैल्यू पुट की, आई आई वाले कोफिशिएंट मल्टीप्लाई किए, जे जे वाले कोफिशिएंट मल्टीप्लाई किए एंड के के वाले कोफिशिएंट मल्टीप्लाई किए। Then solve it, आप इस इक्वेशन को सोल्व कीजिए और आपको यहाँ से अल्फा की वैल्यू मिल जाएगी माइनस वन बाई टू। तो बेटा इस तरह के क्वेश्चन बहुत ही सिंपल और इजी होते हैं, बट ये मत समझना कि इजी क्वेश्चन है तो एग्जाम में पूछे नहीं जाते हैं, एग्जाम में पूछे जाते हैं ये क्वेश्चन आपके, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, हमें दिया गया है गिवन कंडीशन में कि दो वेक्टर का एडिशन और दो वेक्टर के सब्ट्रैक्शन का जो मॉडुलस है वो इक्वल है, ठीक है। तो हमें बताना है उन दोनों के बीच का एंगल क्या आएगा। आपको अगर यहाँ पर थोड़ा बहुत कुछ याद आ रहा हो तो ये क्वेश्चन हमने ग्राफ-, ग्राफिकली भी सोल्व किया हुआ है। जब हमने दो वेक्टर को ऐड करना सीखा था तो वहां पर हमने इन दो वेक्टर को किया था, बस वहां डिफरेंस ये था कि ए और बी दोनों इक्वल वेक्टर थे और एक बार उनका एडिशन किया था हमने और फिर सब्ट्रैक्शन, और फिर उनके रिजल्टेंट्स को हमने देखा कि वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर मिले थे। चलो अब हम देखते हैं यहाँ पर कि गिवन टू वेक्टर्स का एडिशन और सब्ट्रैक्शन का मैग्नीट्यूड इक्वल है तो उनका एंगल कितना होगा। स्टार्ट करते हैं बेटा।
यहाँ पर गिवन कंडीशन आपकी ये है, आप इसको स्टार्ट उठा लीजिए, ए प्लस बी का मोड, ए माइनस बी का मोड। हमने दोनों तरफ स्क्वायर कर लिए बेटा, और स्क्वायर करने से हम अपनी जो डॉट प्रोडक्ट की एक प्रॉपर्टी है कि एक वेक्टर को उसी के साथ डॉट करते हैं तो वो उसके मैग्नीट्यूड के स्क्वायर के इक्वल आती है। तो आप इसको रिवर्स यूज करेंगे कि मैग्नीट्यूड का स्क्वायर है तो उसका डॉट उसी के साथ लेना है। अब यहाँ पे पूरा अंदर वाला एक वेक्टर माना जाएगा, तो इस पूरे का इसी के साथ डॉट, इधर भी इस पूरे का इसके साथ डॉट, और अब हमें इसको खोल लेना है जो आपका डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ हमने समझाया था। पहले ए को दोनों के साथ डॉट लेंगे, फिर बी का दोनों के साथ डॉट लेंगे, ऐसे इधर ए का दोनों के साथ डॉट लेंगे और फिर बी का दोनों के साथ डॉट लेंगे, ठीक है। अब देखिए बेटा, ए का डॉट ए के साथ हमें पता है ए स्क्वायर होगा, मैग्नीट्यूड का square. A dot B and B dot A दोनों बराबर होते हैं, तो मैंने उसको लिख लिया two times A dot B. फिर बी का डॉट बी के साथ बी स्क्वायर हो गया बेटा, और ए का dot A square, A dot B, B dot A ये इक्वल है बेटा, तो ये माइनस टू ए बी हो गया और B dot B B square हो गया, ठीक है। हो सकता है आपको ये वीडियो थोड़ी फास्ट लग रही हो, लेकिन बेटा वही चीजें रिपीट हो रही है पीछे की, इसलिए मैं आगे थोड़ा स्लो हो जाऊँगी क्योंकि नया न्यूमेरिकल है। तो यहाँ से हो गया, हम इनको एक तरफ ले आएँगे तो ये four times A dot B equal to zero. अब फोर जीरो नहीं होगा but A dot B equal to zero हो जाएगा। A B magnitude into cos of theta equal to zero. यहाँ से ना ए का मैग्नीट्यूड जीरो है ना बी का, तो कोस ऑफ थीटा को जीरो होना पड़ेगा इसको सेटिस्फाई करने के लिए, ठीक है। तो कोस जीरो कितने पे होता है, नाइन्टी डिग्री पे, तो यहाँ से थीटा आ गया हमारा नाइन्टी डिग्री। तो बेटा इस तरह से ये सिंपल न्यूमेरिकल आप सोल्व कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट है आपके। नेक्स्ट न्यूमेरिकल भी इंपॉर्टेंट है बच्चों, ठीक है। इसको समझिए कैसे करना है। यहाँ दिया गया है ए कैप बी कैप, जहाँ भी कैप आ जाती है बिना बताए ही समझ जाना कि वो यूनिट वेक्टर्स हैं। दोनों वेक्टर के बीच का एंगल थीटा दिया है बेटा, और हमें प्रूव करना है कि इन दोनों के डिफरेंस का जो मैग्नीट्यूड है वो two sine theta by two आएगा, two sine theta by two. ऐसा ही आपको ध्यान आ रहा हो, ऐसा ही कुछ पीछे भी यूज हुआ था जहाँ पे मैंने आपको दो वेक्टर थे आपके, ए वेक्टर वेलोसिटी वाला, बी वेक्टर वेलोसिटी वाला, वहाँ पे यही कॉन्सेप्ट रिवाइज हुआ था एंगल का। तो फिर से देख लीजिए आप, लेफ्ट हैंड साइड को लिया, अब हमने इसको स्क्वायर करके सोल्व करना शुरू किया। तो ए माइनस बी का मैग्नीट्यूड का स्क्वायर यानी इसी का डॉट इसी के साथ लिख सकते हैं। अब धीरे धीरे चलते हैं, पहले ए का डॉट ए के साथ, फिर ए का डॉट बी के साथ, फिर बी का डॉट ए के साथ, फिर बी का डॉट बी के साथ। अब इसको सोल्व करेंगे, ए का डॉट ए के साथ, ये यूनिट वेक्टर, ये यूनिट वेक्टर, तो मैग्नीट्यूड वन, मैग्नीट्यूड वन, फिर दोनों parallel angle zero, cos zero one, तो मैंने बेटा सीधा लिख दिया वन, ओके।
अब माइनस ए डॉट बी और बी डॉट ए दोनों इक्वल हैं तो मैंने इसको लिखा two times A cap dot B cap और बी का डॉट बी के साथ वन आ गया। तो वन वन टू हो गया बेटा और माइनस टू ए का मैग्नीट्यूड वन बी का मैग्नीट्यूड वन और बच्चों ए डॉट बी है तो cos of theta theta is the angle between A and B cap ठीक है? तो यहाँ से टू कॉमन ले लिया बेटा मैंने और अंदर रह गया one minus cos of theta और ये फिर से आपका फॉर्मूला बन गया ट्रिग्नोमेट्री का two sine square theta by two okay तो यहाँ से आपके पास आ गया, यहाँ से आपके पास आ गया बेटा, ये स्क्वायर चल रहा था बच्चों तो मैंने इस स्क्वायर का अंडर रूट ले लिया है, यानी स्क्वायर खत्म कर दिया है। तो यहाँ से हो गया है, इसका अंडर रूट सोल्व करेंगे तो टू बाहर साइन स्क्वायर का साइन बाहर और theta by two as it is. तो ये जो आपको प्रूव करना था वो आपका रिजल्ट आ गया है, यही हमें रिजल्ट चाहिए था, ठीक है बेटा। तो ये भी आपका सिंपल सा क्वेश्चन था, बट ये देखने में सिंपल लग रहे हैं, जब तक आप खुद प्रैक्टिस नहीं करेंगे बेटा तब तक ये क्वेश्चन आपसे नहीं होंगे। ओके, प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। आगे देखिए, अब हमारे पास नेक्स्ट टू क्वेश्चन है, वो भी कोई बहुत ज़्यादा टिपिकल नहीं है, बट मैंने पहले भी बताया आपको कि ये न्यूमेरिकल आपके लिए ज़रूरी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आपको करने लिए आपको ये करने चाहिए, ठीक है। और आप खुद से ज़रूर प्रैक्टिस करें इनको। तो यहाँ क्या दिया देखिए, एक वेक्टर दे दिया ए और एक वेक्टर दे दिया बी, और कहता है दोनों पैरेलल है, ठीक है, सॉरी कहता है ए वेक्टर है बी वेक्टर है, तो हमें शो करना है कि ये दोनों पैरेलल है। अब हम जानते हैं अगर इन दोनों का क्रॉस जीरो आ जाए तो हम प्रूव कर देंगे कि ए बी पैरेलल है। तो हमने कहा ए पैरेलल टू बी तभी होगा if A cross B equal to zero आए। तो हमने पहले ए क्रॉस बी की वैल्यू निकालनी है, अगर जीरो आती है तो आप कह देंगे ए बी पैरेलल है, और नहीं आती है तो पैरेलल नहीं है। तो हमने लिखा A vector cross B vector I J cap determinant form. यहाँ पे पहले ए लिखा है तो ए के कोफिशिएंट सारे, फिर बी लिखा है तो बी के कोफिशिएंट, ठीक है बेटा। अब सोल्व करना स्टार्ट किया, पहले आई कैप आया, आई कैप आई के जो रो कॉलम है उनको कट किया और बाकी पहले वाले को क्रॉस किया, फिर माइनस के साथ दूसरे को क्रॉस किया। तो यहाँ पे 12 को 3 से मल्टीप्लाई 36, दोनों माइनस माइनस है तो प्लस ही आएगी। फिर रूल के हिसाब से एक माइनस साइन और 9 और 4 36, ओके। फिर जे के साथ रूल के साथ नेगेटिव साइन आया, फिर ब्रैकेट लगाई और जे वाले कॉलम रो को छोड़ दीजिए, 12 इंटू टू नेगेटिव ट्वेंटी फोर और एक रूल का नेगेटिव और दूसरा नेगेटिव यहाँ से आया तो नेगेटिव नेगेटिव आपका पॉजिटिव हो गया तो ये प्लस ट्वेंटी फोर फिर प्लस के कैप आया और के रो कॉलम छोड़ दीजिए, नाइन इंटू टू एटीन और ये माइनस माइनस प्लस हुआ बट रूल के हिसाब से नेगेटिव और ये एटीन तो यहाँ पे जितना प्लस उतना माइनस तो zero i cap, zero j cap, zero k cap तो ये ज़ीरो वेक्टर आ चुका है। तो यहाँ से प्रूव हो गया है कि ए और बी आपके पैरेलल वेक्टर्स हैं। आप इसको आगे भी सोल्व करना चाहें तो थीटा भी निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं बच्चों? यहाँ से देखिए, मैं यहाँ पर दिखा देती हूँ आपको कि यहाँ से ए क्रॉस बी आपका ज़ीरो आ गया है। ये ए क्रॉस बी हमारा ज़ीरो आ गया। तो ए क्रॉस बी को लिख सकते हैं ए का मैग्नीट्यूड बी का magnitude sine of theta equal to zero. तो यहाँ से ए ज़ीरो नहीं होगा, बी ज़ीरो नहीं होगा, तो हमारा therefore sine theta equal to zero. और बेटा साइन ज़ीरो ज़ीरो कब होता है? जब थीटा हमारा ज़ीरो होता है या वन एटी, ठीक है। तो ये आपका आ गया है कि ये दोनों वेक्टर्स क्या हैं, पैरेलल है। ओके, अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, देखिए अगर हमारे पास ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड बराबर है root three A dot B के, तो हमें थीटा की वैल्यू निकालनी है। तो गिवन कंडीशन आपको उठानी है। ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड है ए बी साइन थीटा, हमें पता है, कई बार लिख चुके हैं मैम। और root three as it is, A dot B का मतलब है ए बी कोस थीटा। बच्चों ए बी से ए बी चला गया है तो यहाँ से साइन अपॉन कोस हो गया, अंडर रूट थ्री बच गया, ये बन गया टेन थीटा। तो यहाँ से root three, root three value होती है टेन की सिक्सटी पे, तो थीटा आ गया सिक्सटी डिग्री। तो बेटा ये आपका होम टास्क है, इतना तो यही सेम गिवन है। अब थीटा नहीं पूछा है, अब वैल्यू पूछिए ए प्लस बी वेक्टर के मैग्नीट्यूड की। तो पहले थीटा निकालना पड़ेगा, वो तो मैंने आपको करके दे दिया है। अब आप ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड निकाल सकते हैं, तो ये आपकी प्रैक्टिस के लिए है, ठीक है। आगे देखिए बच्चों, बिल्कुल सिंपल सा न्यूमेरिकल, दो फोर्सेस की बात हो रही है यहाँ पर, थोड़ा सा नया सा है। कहता है दो फोर्स है, उनके मैग्नीट्यूड का ratio three ratio five given है और रिजल्टेंट थर्टी फाइव है, और रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड है थर्टी फाइव और एंगल है दोनों के बीच का सिक्सटी, तो हमें दोनों की मैग्नीट्यूड निकालनी है फोर्स वैल्यू। हमने मान लिया दोनों फोर्स एफ वन और एफ टू है, तो दोनों का रेशियो हो गया F one by F two three by five. तो यहाँ से एफ वन आ गया एफ टू का थ्री बाई फाइव, ठीक है। अब रिजल्टेंट गिवन है थर्टी फाइव, तो हमें पता है कि रिजल्टेंट का स्क्वायर होता है पहले का स्क्वायर दूसरे का square twice F one F two cos of theta. अब सभी की वैल्यू यहाँ रख देंगे बेटा। एफ की वैल्यू थर्टी फाइव है, एफ वन की value three by five F two है, F two as it is है, यहाँ भी एफ वन की वैल्यू रखी और कोस सिक्सटी एंगल की वैल्यू पुट कर दी।
यहाँ दोनों तरफ अंडर रूट ले लिया तो थर्टी फाइव इक्वल टू हो गया अंडर रूट, इसको सोल्व किया nine by twenty five F square, ये F square plus cos sixty होता है बच्चों वन बाई टू, इसकी वैल्यू आएगी कोस सिक्सटी की वैल्यू वन बाई टू यहाँ से, तो वन बाई टू इस टू को कैंसिल कर देगा तो यहाँ से three by five F two का स्क्वायर बचा है आपके पास, और इन सब का एलसीएम लेके सोल्व किया तो ये आ गया forty nine by twenty five F two का स्क्वायर। अंडर रूट से बाहर सेवन और यहाँ फाइव और यहाँ एफ टू, तो ये रूट से बाहर आ गया और यहाँ से एफ टू निकल के आया आपका twenty five newton. F two की वैल्यू वापस यहाँ रख दीजिए, ऊपर इसको स्टार इक्वेशन दिखाना चाहे स्टार लिख लीजिए, स्टार इक्वेशन में लिख दीजिए एफ टू की वैल्यू, तो वहां से एफ वन आ गया फिफ्टीन न्यूटन, तो ये आपका एफ वन निकल गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको खुद करना है, ये आपका your task, ये आपका काम है। तो यहाँ आपको करना क्या है वो देख लीजिए, समझ लीजिए एक बार। यहाँ दिया हुआ है एंगल, एट व्हाट एंगल दो फोर्सेज है बेटा, P plus Q and P minus Q, और उनके बीच का एंगल बताना है अगर उनका रिजल्टेंट है under root three P square plus Q square. तो आप कर सकते हैं इजीली, आप फाइंड आउट कीजिए इसको, ओके।